हलो एवरिवन टिकलेज एकडेमी यूटूब चैनल में आप सभी का स्वागत है आज के वीडियो में AC सर्किट ये यूनिट को हम आगे बढ़ाएंगे और आज हम इसमें सीरीज RLC सर्किट की कम्पलिट स्टेडी करेंगे और ये आज AC सर्किट का 6th lecture है तो देखे सीरीज RLC सर्किट के बारे में हमने यहाँ पे कुछ important points लिखके रखे हैं चलो अब इनको study करते हैं लेकिन आज का ये topic अच्छे से समझने के लिए आपको इसके पहले के lectures में हमने जो भी topics लिए थे उसकी जानकारी होना चाहिए जैसे AC through pure resistance, AC through pure inductance, AC through pure capacitance, AC through series RLC circuit ये सभी topics की जानकारी अगर आपको है तो आप ये topic जो आज हम study करने वाले हैं ये आपको अच्छे से समझ में आएंगा तो इसके पहले के lectures आपको हमारी YouTube चैनल पे मिल जाएंगे वो lectures आप study कर लिजेगा उससे आपका AC circuit का पूरा basic concept clear हो जाएंगा तो चलो यहाँ पे अब start करते हैं study करना तो यहाँ पे हमने heading लिखा है सबसे पहले series AC circuit ठीक है और इसके अंदर हम लोग यहाँ पे topic study कर रहे है series RLC circuit यहाँ पे सबसे important क्या है सबसे important है word series ठीक है RLC तीनों को यहाँ पे series में लिया है R माने resistance, L माने inductance और C माने capacitance तीनों अगर series में हो और अगर आप उसको AC voltage अप्लाय कर रहे है तो voltage के वज़े से जो current flow होगा वो current lead करेंगा या lack करेंगा या phase में रहेंगा वो हमें यहाँ पे study करना है और उसका phasor diagram भी study करना है तो चलो यहाँ पे हम study करते हैं यह देखिए इसके लिए यह एक circuit diagram यहाँ पे draw किया है देखो यह circuit diagram में आपको क्या दिखाई दे रहा है यहाँ पे आपको तीन component दिखाई दे रहे है पहला है resistance, ठीक है R जो की जिसका unit रहेंगा ओह हम दूसरा component है inductance जो की है L और इसका unit रहेंगा हेंडरी और तीसरा component है capacitance जो की C है और इसका unit रहेंगा फैरेड तो यहाँ पे तीनों की तीनों यह series में है और यह series form में यह circuit बनाया है और इसके across हम यहाँ पे voltage अपलाय कर रहें यह यहाँ पे जो आप voltage अपलाय करेंगे यह एक alternating voltage रहेंगा और alternating voltage का यह standard equation रहेंगा V is equal to Vm sin of omega t यह alternating voltage का equation कैसे बनता है यह हमने AC circuit के first lecture में बताये थे तो अगर आपने first lecture नहीं study किये है तो आप यहाँ से study कर लिजेगा AC voltage V is equal to Vm sin of omega t कैसे बनता है वो concept आपका उसमें clear हो जाएंगा तो अगर आप इसके across AC voltage अपलाय करेंगे यह topic अगर आपका exam में आता है तो ऐसे में सबसे पहले यह diagram draw करना है diagram draw करने के बाद उसके नीचे आपको एक दो line ऐसे कुछ statement लिखना है देखो क्या statement लिखना है हम आपको बताते हैं तो यह statement आप ज़रा ध्यान से सुनिए काफी important यह statement रहेंगा तो statement ऐसा है देखो यह हमने जो statement बताया है यह काफी important है आपको यह circuit के नीचे ऐसा statement लिखना है यह statement का क्या मतलब है तो statement का मतलब यह है कि अगर आप series RSE circuit के across अगर आप alternating voltage अपलाई करेंगे जो की रहेंगा V is equal to Vm sin of omega t यह अगर आप alternating voltage series RSE circuit के across अगर अपलाई करेंगे तो इसके वज़े से जो current flow होगा वो भी alternating form में रहेंगा और यह current load condition के उपर depend करते हुए यह current या तो voltage को lead करेंगा या तो voltage को lag करेंगा या तो voltage के phase में रहेंगा यह सब कुछ depend करता है load condition के उपर अब यह load condition का क्या मतलब है तो तीन टाइप की load condition बनती है पहला है inductive load condition second है capacity load condition और तीसरी है resistive load condition यह तीन टाइप की load condition यहाँ पर बन सकती है क्योंकि यहाँ पर देखो आपको आगे बताएंगे लेकिन यह सबसे important है कि current voltage को lead करेंगा या lag करेंगा या phase में रहेंगा यह सब कुछ depend करता है load condition के उपर अब चलो हम आगे देखते हैं कि इसका क्या अर्थ रहेंगा तो यहाँ पर हमने आपको alternating voltage का equation बता दिये देखो alternating current का equation i is equal to im sin of omega t plus minus phi यहाँ पर v लिका है v याने voltage vm याने maximum voltage omega t omega याने angular velocity t याने time ठीक है उसी तरह से current की अगर बात करें तो i याने current im याने maximum current omega t तो हमने बता दिये और phi याने phase angle और यहाँ पर plus minus लिका है देखो plus minus लिका है इसका मतलब यह है कि load condition के उपर depend करता है कि current lead करेंगा या lack करेंगा अगर lead करेंगा अगर current lead करेंगा तो आपको plus phi ऐसा use करना है और अगर current lack करेंगा तो आपको minus phi ऐसा लिकना है ठीक है समझ गे तो अब देखो अगर आप नीचे देखेंगे तो यहाँ पे हमने दो और form रखे है problem solve करते समय आपको voltage का ये form यूज करना है और current का ये form यूज करना है ठीक है voltage का form क्या है V is equal to Vm at an angle of 0 देखो यह जो voltage का equation है इसमें यहाँ कोई angle आपको दिखाई दे रहा क्या नहीं तो यहाँ पे है Vm at an angle of 0 यहाँ से सिर्फ आपको Vm का value मिलता है angle यहाँ पे कोई भी type का phase angle नहीं मिलता है angle यहाँ पे 0 है इसलिए हमने लिखा है Vm at an angle of 0 जबकि जो current का equation है यहाँ से आपको Im का value मिलता है और phase angle 5 का value मिलता है ठीक है voltage का unit रहेंगा hold और current का unit रहेंगा ampere ठीक है तो यह हमने alternating voltage और alternating current की आपको पूरी जानकरी दे दिए और यह हमने आपको series form में बता दिए कि load condition के उपर depend करता है कि current voltage को lead करेंगा या lag करेंगा या phase में रहेंगा ठीक है यह series form में है अगर आपको pure form में सुनना है जैसे अगर यहाँ पे only resistance हो या only inductance हो या only capacitance हो तो वो pure form होता है तो उसके उपर already इसके पहले starting में हमने videos अपलोड किये थे वो videos आप देख लीजेगा अगर यहाँ पे pure resistance हो तो current voltage के phase में रहेंगा है अगर यहाँ pure inductance हो तो current voltage को lack करता है by 90 degree और अगर यहाँ पे pure capacitance हो तो current voltage को lead करता है by 90 degree ठीक है यह pure form में होता है लेकिन यह series form में है फिलाल तो load condition के उपर depend करता है तो यहाँ तक हमने study कर लिए अब देखो यह current अगर हमें find out करना है तो current find out करने के लिए formula क्या रहेंगा देखो current find out करने का formula आपके सामने है current I equals to V by Z यह actually ohms law का formula है ohms law के according ohms law का formula होता है current I equals to V by R यह ohms law का standard formula होता है V माने V जो है वो hold में होता है और जो R माने resistance है वो ohm में होता है इसका मतलब यह है कि यहाँ पे हमें hold that is V चाहिए और यहाँ पे हमें जो भी होना वो ohm में चाहिए इसका मतलब V by ohm के form में हमें चाहिए यह देखो यह जो formula है यह ohms law के according है I equals to V by Z V याने voltage ठीक है और Z माने impedance हमने यहाँ पे impedance का use किया है impedance देखो यहाँ लिखा है where Z याने impedance और impedance का unit होता है ohm ठीक है यहाँ पे impedance हमने use क्यों किया है उसका reason यह है क्योंकि यहाँ पे यह तीनों series में है हमें क्या करना होता है तीनों का ohm यहाँ पे add करना होता है जबकि सिर्फ resistance ohm में है L और C जो है वो hendry और farad में है तो हमें क्या करना है यह hendry और farad को यहाँ पे ओहम में convert करना है हिंद्री और फेरेड को ओहम में convert करने के लिए हमें X का use करना है X याने reactance देखो X X याने क्या होता है reactance होता है और reactance का unit होता है ओहम हम क्या कर सकते हैं यह हिंद्री और फेरेड को X का use करके ओहम में convert कर सकते हैं तो ये L को देखो ये जो हिंद्री है जो की inductance का unit है इसका मतलब L, L को हमें XL बनाना पड़ेंगा, अगर आप L को XL बनाओंगे तो उसका unit ओहम हो जाएंगा, उसी तरह से C को अगर आप XC बनाओंगे तो फिर वो ओहम हो जाएंगा, और फिर ये तीनों का ओहम जब आप add करे है, तो हमने इसलिए यहाँ पे लिखा है, that is total current equals to total voltage by total impedance, ऐसा है, यह total current है, total current flowing through the circuit is equal to total voltage applied across the circuit and total impedance, याने total ohum across the circuit, पूरे के पूरे circuit का जो total ohum है, वो यहाँ पे हमें use करना है, that is impedance के थ्रू, ठीक है, अब यहाँ पे देखिए XL और XC क्या है, वो हम आपको आगे बताएंग देखो, यहाँ पे यह जो Z है, वो Z का formula यह होता है, देखो, जैसा हमने कहा, कि Z के थ्रू आपको क्या करना है, तीनों का ohum हमें add करना है, तो add करने का process क्या है, देखो, add करना है, मतलब ऐसा नहीं कि सिधा सिधा तीनों को plus करना है, ऐसा नहीं, इसको add करने का एक process है, एक formula फार्मूला है, देखो, फार्मूला हमने यहाँ पर यूज किया है, देखो, फार्मूला यह है, Z is equal to R plus J XL minus XC, इस तरह से आपको अड़ करना है, इसका ओहम आपको हमेशा प्लस करना होता है, और इसका ओहम आपको हमेशा माइनस करना होता है, ठीक है, यह देखिए, इसका that is xl, वो हमने यहाँ प्लस में लिका है, और इसका ओहम, that is xc, वो हमने यहाँ पे माइनस में लिका है, ठीक है, और यहाँ पे हमने उसको r के साथ add कर दिये, that is z का formula बन गया, r plus j, xl minus xc, ठीक है, j याने imaginary part होता है, ठीक है, तो यह हमें z का formula यहाँ पी मिल गया, z का एक दूसरा formula भी है, देखो z का यह, उसके नीचे दूसरा formula लिका है, r के थू, तो z का formula यह है, अगर आपको under root के form में होना, तो z is equal to under root of, formula में लिका है, under root of r square, plus bracket में xl minus xc का whole square, ठीक है, तो यह दोनों formula में difference क्या है, देखो difference हम आपको बता देता है, यह difference यह है, कि यह जो पहला formula है, यह पहले formula के थू, आपको z का magnitude भी मिलता है, और phase angle 5 भी मिलता है, ठीक है, अगर आप यह formula यूज़ करेंगे तो, तो आपको impedance का magnitude, और phase angle 5 दोनों मिलता है, इसके थू, लेकिन अगर आप यह formula यूज़ करेंगे, तो यह formula के थू, आपको सिर्फ जेड का magnitude मिलता है, आपको सिर्फ यहाँ पर real term मिलता है, magnitude, आपको phase angle 5 नहीं मिलता, फिर आपको phase angle 5 अलग से find out करना पड़ता है, phase angle 5 अलग से find out करने के लिए formula एक अलग आता है, देखो formula हमने यहाँ पर लिखा है, phase angle 5 का formula यहाँ पर tan inverse of XL minus XC numerator में है, और denominator में है R, ठीक है, यह formula का use करके आप phase angle 5 अलग से निकाल सकते हैं, ठीक है, तो यह दोनों formula हमने आपको बता दिए, वैसे problem solve करते समय अगर आप ज़्यादा तर यह formula अगर आप यूज करेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेंगा, यह formula यूज करने से आपको Z, that is impedance का magnitude और phase angle 5 दोनों एक साथ मिलते हैं, ठीक है, लेकिन अगर आप यह formula यूज करते हैं, XL, थोड़ी देर पहले हमने आपको बताए थे, यहाँ पे XL, देखो यह L है, L जो की हेंडरी में है, ठीक है, इसको अगर आपको ओहम में convert करना है, तो X का use करना है, X याने reactance, तो इसके तुरू हम बनाएंगे XL, तो यह देखो XL का formula हमने यहाँ पे लिखा है, इसके पहले हमने यहाँ पे पताए थे, ठीक है, Omega into L, ठीक है, इसके तुरू आप XL निकाल सकता है, और अगर आपको XC find out करना है, तो XC find out करने का formula 1 by Omega C, only C है, तो capacitance, तो XC अगर है, तो यहाँ पे capacity-to-reactance, ठीक है, XC याने capacity-to-reactance, और इसका formula 1 by Omega C, ठीक है, और Omega का यह standard, यहाँ पे value होता है, देखो, Omega का value, that is 2 by F, यह Omega का standard value है, 2 by F, F याने frequency, तो अगर आप Omega का यह value, अगर आप यहाँ पे put करते हैं, और यहाँ पे put करते हैं, तो देखो XL का formula यह बनता है, अगर XC find out करना है, तो XC के लिए, देखो, आपको क्या करना है, Omega का यह value यहाँ पे put करना है, तो XC का यहाँ पे आपको formula मिल गया, XC is equal to 1 by 2 by F, C, ठीक है, XL का unit यहाँ पे ohm लिखा है, और XC का भी unit ohm लिखा है, तो यहाँ तक हमने study कर लिए, और अब हम आगे बढ़ता है, और अब देखिए, यहाँ पे 3 phase diagram आपको दिखाए दे रहे, चलो यह 3 phase diagram को हम 1 by 1 study करेंगे, लेकिन उसके लिए आपको load condition की जानकारी होना चाहिए, देखो load condition, हमने starting में आपको 3 type के load बताए थे, inductive load, capacity load, resistive load, अब उसके बारे में हमें देखना है, तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे 3 आपको component दिखाए दे रहे हैं, R, L, C, L के थूँ आपको XL मिलता है, और C के थूँ आपको XC मिलता है, लेकिन कोई भी problem solve करते समय, XL और XC का value जो है, वो vary करता है, कभी XL का value जादा रहता है, कभी XC का value जादा रहता है, कभी दोनों का value सेम रहता है, तो उसी के उपर depend करता है, देखो, अगर, अगर सर्किट में XL का value अगर XC से जादा है, तो देखो, यह पहला case बनता है, पहले case में क्या लिखा है, if XL is greater than XC, अगर XL का value अगर XC से ज़ादा है ऐसे में क्या होता है देखो अगर यहां circuit में XL का value अगर XC से ज़ादा है ऐसे में यह circuit RL circuit के तरह behave करेंगा RL ठीक है क्योंकि L का value ज़ादा है L का value अगर ज़ादा है तो circuit RL circuit के तरह behave करेंगा देखो RL circuit के तरह behave करेंगा इसका मतलब ये inductive load हो जाएंगा और अगर ये inductive load हो रहा है अगर ये RL circuit के तरह behave कर रहा है तो ऐसे में current voltage को lack करेंगा by an angle of 5 ठीक है ये सबसी important है यहाँ पे current voltage को lack करेंगा by an angle of 5 अगर आप इसको ultra कहना चाहरे हैं RL circuit लिये थे उसमें हमने ये सारी चीज़े बताए थे जब कभी भी RL circuit होता है तो current voltage को lack करता है by an angle of 5 या ultra voltage current को lead करता है by an angle of 5 तो यहाँ पे हम वही study कर रहा है देखो XL का value अगर XE से जादा है तो ये जो phaser diagram है ये phaser diagram से आपको पता चलता है कि यहाँ पे current voltage को lack कर रहा है by an angle of 5 या ultra voltage current को lead कर रहा है by an angle of 5 तीक है यहाँ पे यह जो circuit है यह जो phaser diagram है यह हमने pure form में draw किया है देखो यहाँ पे जो current है उसको हमने reference axis के along लिया है यह main current है total current यह जो total current flow हो रहा है यह वो है यह total current flow हो रहा है यह हमने reference axis के along लिया है और यहाँ पे देखो यह 0 से उपर यह हमने VL लिया है और 0 से नीचे VC लिया है 0 से उपर यह जो हमने VL लिया है VL याने voltage across inductance या और यह VC याने voltage across capacitance ठीक है और यहाँ पे यह pure form में है देखो यह R के across जो voltage रहेंगा वो रहेंगा VL ये VC और ये VR ठीक है लेकिन यहाँ पे हम condition कुछ से study कर रहें? condition है XL greater than XE XL का value XE से जादा है तो जब XL का value XE से जादा रहेंगा तो ऐसे में जो current flow होगा वो inductance के according flow होगा और ऐसे में यहाँ पे voltage रहेंगा VL minus VC क्योंकि XL XE से जादा है तो VL भी VC से जादा रहेंगा तो ऐसे condition में देखो यहाँ पे VL minus VC के across का phaser यहाँ पे है ठीक है resistance के across का phaser यह है और ये दोनों को phaser को जब आप add कर लेंगे तो देखो यहाँ से हमने एक parallel line draw किये parallel line इसको VR को हमने यहाँ से parallel बना दिये और यहाँ से हमने एक parallel बना दिये VL minus VC को और दोनों यहाँ पे intersect हो रहें देखो यह intersecting point से हमने main voltage that is यहाँ पे total voltage यहाँ भी हमने show किया है यह total voltage यह current को अब यहाँ पे देखो lead करेंगा by an angle of phi voltage current को lead कर रहा है यहाँ पे by an angle of phi या current then यह voltage और यह इसके बीच में हमें phi show करना है यह देखो ऐसा देखो ऐसा छोटा सा phase diagram अगर आप show कर सके तो भी चलेंगा देखो यह current यह voltage और इसके बीच में phi देखो यह current, voltage और यह phi यह देखके भी आप ऐसा कह सकता है कि voltage करन को lead कर रहा है या ultra बोलो current voltage को lag कर रहा है by an angle of phi तो यह कब होता है जब XL का value XE से जादा है ऐसे में यह सब होता है XL का value XE से जादा है ऐसे में यह circuit RL circuit के तरह behave करता है और current voltage को lag करता है by an angle of phi इसका मतलब यह inductive load हो गया और अब second condition के बारे में देखते हैं second condition में इसका ultra रहेंगा totally ultra second condition में यहां लिका है second condition when XE is greater than XL अगर XE का value XL से अगर जादा हो ठीक है इसका मतलब capacitance का value अगर inductance से जादा है ऐसे में यह जो circuit है यह RC circuit के तरह behave करेंगा थोड़े देर पहले इसके time यह circuit RL circuit के तरह behave कर रहा था और current voltage को lag कर रहा था लेकिन यह condition जब रहेंगी when XC greater than XL तो इसके time यह circuit RC circuit के तरह behave करेंगा जब यह RC circuit के तरह behave करेंगा इसका मतलब वो हो जाएंगा capacity to load और ऐसे में current voltage को lead करेंगा by an angle of 5 थोड़े देर पहले इसके यहाँ पर हमने study किये थे कि current voltage को lag करेंगा लेकिन इसके time देखो इसके time current voltage को lead करेंगा by an angle of 5 क्योंकि यह circuit RC circuit के तरह behave करेंगा थीक है अगर current voltage को lead करेंगा by an angle of 5 तो आप इसका ultra बोलो कि voltage current को lag करेंगा by an angle of 5 तो ऐसे में phasor diagram आपके सामने है देखो phasor diagram में क्या दिखाई दे रहा है फिर से हमने current को reference axis के along लिया है यह VL यह VC जो की standard form में है ठीक है यहाँ पर 0 ठीक है और यहाँ पर देखो यहाँ से नीचे जो phasor हमने लिया है वो है VC-VL क्योंकि यहाँ पर जो voltage रहेंगा ठीक है यहाँ पर VC-VL रहेंगा क्योंकि इसका value जादा है तो VC-VL वो एक voltage हो जाएंगा ठीक है तो वो हमने यहाँ पर नीचे लिया है और यह VR ठीक है यह pure form में हमने लिया है और अब इन दोनों का phasor जब आप यहाँ पर plus कर लेंगे तो यहाँ पर cross section point से total voltage V हम show कर सकता है तो यह हमने total voltage V show किया है और यह V जो है यह applied यह जो V है यह current को यहाँ पर lag कर रहा है बाइन अंगल आफ फाय है ठीक है आप इसका short अगर phasor diagram ड्रॉख करना चाहते है तो short phasor diagram कुछ ऐसा हो सकता है देखो यह current I और यह V और यहाँ पर फाय है इसका मतलब यह जो phasor diagram थोड़ देरे पहले बनाया थी इसका ultra phasor diagram आप यहाँ ड्रॉख कर सकते हैं यह देखके आप कह सकते हैं कि current voltage को lead कर रहा है बाइन अंगल आफ फाय या ultra voltage current को lag कर रहा है बाइन अंगल आफ फाय तो यह pure form में है यह हमने directly यहाँ पर draw किये exam में draw करते समय आपको यह draw नहीं करना है ठीक है यह सिर्फ हमने आपको अभी समझाने के लिए बताया है exam में अगर condition आई तो आपको यह condition यह condition आपको यह पूरा phasor diagram as it is आपको draw करना है आपको full marks मिलेंगे कोई दिक्कत नहीं है ठीक है तो यह सबसे important था यहाँ पर कि XL अगर XA से ज़ादा है तो क्या होगा और XC अगर XA से ज़ादा है तो क्या होगा तो यह आप दिमाग में fit करो कि अगर XL का value XA से ज़ादा है तो circuit RL circuit के तरह behave करेंगा और current voltage को lag करेंगा by an angle of 5 और अगर XC का value XA से ज़ादा हो तो circuit RC circuit के तरह behave करेंगा और current voltage को lead करेंगा by an angle of 5 ठीक है यह दोनों condition सबसे important है लेकिन एक और condition आती है एक और condition 3rd condition देखो 3rd condition हमने यहाँ लिकी है जिसमें XL और XC का value सेम हो सकता है अगर problem में XL और XC दोनों का value अगर सेम हो ऐसे में क्या होगा तो अगर XL और XC दोनों का value अगर सेम हो तो circuit RL circuit भी नहीं और RC circuit भी नहीं दोनों की तरह behave नहीं करेंगा circuit resistive circuit हो जाएंगा और वो pure form pure resistive form में चले जाएंगा और current voltage के phase में रहेंगा देखो इसके लिए phase diagram हमने यहाँ draw करे के रखा हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यह total current है ठीक है यह VR देखो यहाँ पर VR जो पहले यहाँ पर धा ठीक है यहाँ पर current के across देखो यहाँ पर फिर से वही पर है और यह VL और यह VC जो pure form में था उसी form में यहाँ पर total voltage भी आपको धिकाई दे रहा है total voltage वो VR के across ही है ठीक है इसका मतलब जो voltage है वो current के phase में है या ultra बोलो current जो है वो voltage के phase में है यह phaser diagram से आप ऐसा शोग कर सकते हैं ठीक है तो यह सबसे important है कि अगर XL और XE का value सेम है तो circuit resistive circuit हो जाएंगा और current voltage के phase में रहेंगा या ultra बोलो voltage current के phase में रहेंगा ठीक है तो यह तीनो conditions यह तीनो phaser diagram के लिए perfect है यह हमने यहाँ पर study कर लिए वैसे अगर आपको यह phaser diagram में doubt है यह phaser diagram कैसे बनी वो अगर आपको नहीं समझ में आई तो इसके पहले के lectures इसका मतलब series RL circuit और series RC circuit के वीडियोज आप देख लिजेगा उसमें हमने यह पूरी तरह से explain करके बताये थे कि यह phaser diagram कैसे draw करना ठीक है उसके थुरू आपका पूरा doubt clear हो जाएंगा वैसे आने वाले दिनों में जब हम इसके problems लेंगे तो इसके problems में हमें number of phaser diagrams draw करना है उसमें भी यह concept आपका clear हो जाएंगा तो फिलाल यहाँ पे हमने series RLC circuit पूरी तरह से study कर लिया है उम्मिद करते हैं कि यह पूरा series RLC circuit का concept आपको समझ में आ गया होगा यहाँ पे हमने जितने भी formulas study किये हैं यह सभी formulas आपको अपनी notebook में लिख लेना चाहिए यह सभी formulas काफी important है क्योंकि इसके problem solve करते समय यह सभी formulas आपके पास होना चाहिए तो आप कोई भी type का problem आसान इसे solve कर सकते हैं तो आज की वीडियो में फिलाल इतना ही यह था आज का RLC circuit का lecture मिलते हैं अगले वीडियो में थैंक्यू वेरी मच